नमश्कार दोस्तों मैं खुशी आज एक और टॉपिक के साथ आपके सामने प्रस्तुत हो रही हूँ यह वो टॉपिक है जिस पर में बात नहीं करना चाहते थी क्योंकि मुझे पता ही नहीं है तो क्या बात करती लेकिन इस पारे में इतने सवाल आए आ रहे हैं बार-बार लोग पूछ रहे हैं मुझे तो अश्चर हो रहा है कि सच में इतने सारे लोगों को out of party experience हो रहा है अब यह मुझे लगता है कि वो जिस तरह की जो चीज़े बता रहे हैं अब हो भी सकता है और यह भ्रम भी हो सकता है यह हो रहा होगा मुझे नहीं हो रहा है तो इसका यह मतलब नहीं है कि नहीं हो रहा होगा लेकिन जो मैंने पढ़ा है किताबों में और कुछ मेरे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने इस पारे में बात की है उनकी बात मिला के मैं कुछ चीज़ें सचे जरू कर देना चाहूंगी आप लोगों को मैं पहले ही बता रही हूँ कि मेरा कोई अनुभव नहीं है मैं जो भी आपको बता रही हूँ किताबों में जो मैंने पढ़ा है उससे बता रही हूँ और मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो ये दावा करते हैं कि यहां वो आट अफ बड़ी एक्स्पिरेंस कर चुके हैं करते हैं करते रहते हैं तो उनके उन्होंने जो मुझे रेफरेंस दिया है उन्होंने जो मुझे बाते बताई हैं उसके बदॉलत मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ कुछ सचेत करना चाहती हूँ जैसा कि मैंने पहले भी का भटकाना मेरा काम नहीं है मैं भटकाऊंगी नहीं आपको, मैं सचेत करूंगी आपको, क्योंकि मुझे कभी out of body experience नहीं हुआ और मैंने कभी इस चीज के लिए कोशिश भी नहीं थी, और इसका कारण ये है कि मैं अपने शरीर से बहुत प्रेंट करते हूं, मैं अपने शरीर को मानती हूं कि मेरी जो भी जो भी आप यात्रा करते हैं चाहे को संसार में करें, जाहे आधात में करें, वह आप इस शरीर से करते हैं तो इस शरीर की रिस्पेक्ट होनी चाहिए और जब हम शरीर को बार dwars छोड़ते ंहीं एक और वीडियो में ने कहा था कि जब अब शरीर को छोड़के चितना अगर बार-बार बाहर निकलेगी तो हमारा शरीर जो है उसकी उपेक्षा हुई एक तरह से उसकी सेल्स जो है वो मरने लगेंगे तो ओशो ने एक चका पर ये बताया है कि आउट अफ बाड़ी एक्सपीरियंस बार-बार करने की वजह से सेल्स मरते हैं बाड़ी के बाड़ी जो है वो समय से पहले बोड़ी होने लगती है और बहुत सारी बिमारिया रोग आग के शरूर को पकर सकते हैं क्योंकि रोग प्रतिरोधक शम्ता कम होने लगती है और इस चीज को मैं जस्टिफाइ कर पाई हूँ या फिर समझ पाई हूँ मेरी एक फ्रेंड के एक्सपीरियंस से आप जो ये बताती है कि उन्होंने कई बार आट अफ बड़ी एक्सपीरियंस किये हैं वो जब ध्यान करती है तो कई बार ऐसा होता है कि उनका जो आत्मा है वो शरीर छोड़ देती है और उनके साथ ये होने लगा है कि उनको जब से ये क्योंकि एक बार ऐसा उनके साथ हुआ तो कई बार उन्होंने फिर डेलिबरेटली इस चीज़ को करने की कोशिश की और उससे क्या हुआ कि उनको बिमारिया जो पहले नहीं थी बहुत सारी बिमारिया उनको पेट की बिमारी और बहुत सारी जो प्राइबिट प्राइबिट बिमारिया होती है वो सब बिमारिया भी उनको पकड़ने लगी जिसका कारण उनको फिर समझ नहीं आया तो बाद में उनको यही समझ में आया कि वो बार-बार जो ध्यान में शरीर को छोड़ती थी उसकी वज़े से उनको यह प्राप्लम हुई अब यह बात सच है कि जूट है मुझे नहीं माली ठीक है लेकिन जो मैंने सुना ओशो ने भी इस पार में कहा जो उसने बताया उससे भी मुझे यह समझ में आया कि कि अपनी खोशिश से तो कम सकम शरीर नहीं छोड़ना चाहिए कभी कभी शरीर छूट जाता है जैसे ओशो को फर्स शरीर छूटने का एक्सपीरेंस उन्हों बताते हैं तो वो पेड़ पे बैठे वे थे और अचानक से उनका शरीर गिर गया और आत्मा उपरी रह दी तो अपने आप हुआ लेकिन जानबूच के जब आपको पता है तो जानबूच के शरीर को नहीं छोड़ना चाहिए ऐसा किताबे कहती है ऐसा अनुहफ कहते हैं आप मान दीजे मैं तो यह सोचते हूं कि मान दीजे कि आप शरीर को छोड़ रहे हैं और फिर आप वापस नहीं आप आपको आने में देजी हो गए और आपके शरीर को जिन्दा चिला दिया गया तो मतलब कुछ भी हो सकता है तो सत्थ मुझे नई मालूम क्योंकि यह चीज मुझे मालूम है कि यह कोई अध्यात्मिक अनभव नहीं चरीर में बहुत सारी शक्तियां होती है कुछ चीजे मैंने मैस्स की है तो मुझे मैं इस चीज से ये जानती हो कि शरीर में शक्तियां होती हैं बहुत सारी चीजें घट सकती हैं बहुत सारी चीजें होती हैं बहुत सारी पावर्स आती हैं लेकिन वो कोई भी पावर आध्यात्मिक होने का निशानी नहीं है वो कोई भी पावर आ आपके पर्मानंस से मिलने में मदद नहीं कर सकती है, वो सिर्फ संसार में आप संसार में उसका यूज कर सकते हो, लेकिन संसार में अगर आपका यूज करते हो तो फिर आप अंदर जाने में फिर आपको वो मदद नहीं करेंगी, ठीक है, तो अगर आप अंदर जाना चाहते ह तो यह सब जो छोटी-छोटी पावर्स आती हैं, इनका अंदर ही इस्तमाल करना चाहिए, इसको बाहर के लिए नहीं करना चाहिए, बाकि मेरे को जादा इस बार में नहीं मालम, लेकिन आप बार-बार पूछ रहो तो मने बता दिया, मुझे नहीं मालम, मत पूछी, ठीक है, और फालतो के काम मत कीजिए, इसका आपके परमात्मा से मिलने में या पर्मानन से मिलने में, आउट अफ बाड़ी एक्स्पीरियंस, कोई हल्प नहीं करता है, इसके साथ एक और टॉपिक पर बात कर लो, कुंडलिनी जागरण, इसके बार में मुझे बार-बार पूछते ह कुंडलिनी जागरण का भी कोई अनुब नहीं है, और मैं चाहती भी नहीं हूँ, कुंडलिनी जागरण पर ओश्व का बहुत प्यारा सा प्रवचन है, जो किसी ने उनसे पूछा कि कुंडलिनी कैसे जागरण की जाये, तो उन्होंने बड़े मजा किया ढग से बताया है, कि क्यों करनी है, तुमको कुंडलिनी जागरण बजारी अराम से सोई भी है, क्यों जगाना है, देखिए, शरीर में शक्तियां है, शक्तियों के साथ खिलवाड करने की कोशिश मत कीजिए, आप नहीं सम्हाल पाएंगी वो शक्तियां, अगर सम्हाल भी लिया, तो वो जो आप उनके अगर लाइक नहीं हुए, तो वो आपको परबाद ही करेंगी, आप सोच लीजे कि जितना आप उठा पाएंगे, उतना ही सम्हाल पाएंगे, उससे जादा अगर आपके अंदर भर दिया जाए, गुबाड़े की एक छंता होती है, अगर उससे जादा आपके भर कि इधने दिन तक मुझे बून्ध पैट करेंगे, कब बढ़े मुझे सागर, कब सागर मेरे अंदर उत्रेगा? तो मुझे जवाब मिलता है, या मुझे यह समझ में आता है, कि जश्मता हो जाहेगी तब उत्रेगा, भून्ध है, जिस दिन सागर समालने लाइक हो जाओग सागर उतर आएगा तो बूंद है अभी बूंद से सतुष्टी करो उस बूंद को थीरे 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 थोड़ा थोड़ा बढ़ाओ अगर एक दम से सागर उतर गया तो डूब जाओगी पिखाई भी देगा तुमको समझ पियाएगा कुछ तो उसके संभालने के लाइक प्रमात्मा बहुत दयार हूं है वह आपको आप भेहिसाब चलते हो वह भी हिसाब नहीं चलता है वह उतना ही देगा जितने जो साप लायक हो फहले अपने आपको लायक बनाऊ शोने भी बार-बार काया कि पात्रता लेकर आओ ना वह तो तरने के लिए तयार है तो मैं भी पातर अपना सजा रही हूं, बना रही हूं, आप भी अपने आपको पातर बनाएए, सब फाल तो कुंडली नहीं, जागरण तो फलाना धिन का, मत पढ़िए सब चकर में, ध्यान कीजिए बस, शुद्ध ध्यान कीजिए, शुद्ध मन रखिए, धीरे धीरे बढ़िए, धीर